नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं अचकी प्रमुक खबरों पर नर्स ने गाटा दस दिन के बच्चे का अंगुठा पशिम बंगाल के दक्षिंग दिनासपूर जीले के अस्पताल में हुई एक दिल दहला देने वाली घट्ना में नर्स ने सैलिन ट्यूब हटाते समय दस दिन के एक बच्चे का अंगुठा ही काट लिया पुलिस ने नर्स को गिरफतार कर लिया है बालूरगाट पुलिस थाने के आईसी वीपुल बनर्जी ने कहा कि आरोपी नर्स का नाम रेखा सरकार है जिसे एक स्थानी अदालत में पेश किया गया जहाँ पुलिस ने उसके पांच दिन की रिमांड की मांग की इस साल 22 जुलाई को सैलीन ट्यूब हटाते समय कतित तोर पर केची से 10 दिन के बच्चे का बाया अंगुठा कट गया था कटा हुआ अंगुठा कूडे के डिब्बे से मिला था और उसे नवजात की हतेली में जोडा नहीं जा सका क्योंकि सिलीकुडी से 300 किलोमेटर की दूरी पर स्थित रैफ्रल हस्पताल में कोई प्लैस्टिक सर्जन नहीं था पाक रेंजर्स में रोका भारतिय राजनेग का सामान एक भारतिय राजनेग तततीन अन्य अधिकारियों के घरेलू सामान की खेप को पाकिस्तानी प्राधिकारियों ने वागा सीमा पर रोक दिया और भारत के आग्रह के बावजूद इसे आने नहीं दिया गया सुत्रों ने बताई कि यह खेप इसलामाबाद में भारतिय दूतावास के एक भारतिय राजनेग तता तीन अधिकारियों की है और भारत सरकार के आग्रह के बावजूद एक महा से जादा समय बीतने के बाद भी पाकिस्तानी रेंजरों ने इसे अब तक नहीं छोड़ा है भारत और पाकिस्तान के सीमा बलों के बीच होने जारे ही महान इदेशक्सतर की बाच्चित में यहां मुद्दा उठाया जा सकता है एपल का आइफोन 6S और 6S प्लस लांच मुबाइल के दुनिया की नंबर वन स्मार्टफोन कंपनी एपल के CEO टीम कुक ने बुद्धवार रात अपना नया स्मार्टफोन आइफोन 6S और 6S प्लस लांच किया आइफोन का यह नया मॉडल अपने पहले मॉडल से थोड़ा पतला और भारी है इसी कसाथ एपल ने कई गैजेट्स भी लांच किये जिसमें iPad Pro, Apple Watch और Apple Pencil शामिल है एपल के आइफोन 6 में कई खास फीचर है इसमें Force Touch फीचर है इसे 3D Touch डिस्प्ले भी कहा जा सकता है क्योंकि यह तीन अलग-अलग लेवल यानि Touch, Price और Deeper Price के Touch के बीच अंतर कर सकता है यह फीचर Apple Smart Watch में पहले देगे फीचर का Next Generation वर्जन है Force Touch से Touch Experience बहतर होगा और Response Time कम होगा जिससे इसके Apps और TG से काम कर सकेंगे